Hello friends, welcome to E education channel. Friends, आज जो हम नोटिफिकेशन डिस्कस करने जा रहे हैं इसमें प्रोफाइल है Assistant Town Planning Supervisor की, राइट। अच्छी खासी इसमें सैलरी पैकेज है, 42,300 की आपकी सैलरी पैकेज होगी। Examination pattern, syllabus and application fee हम इसमें डिस्कस करेंगे। और इस प्रोफाइल के लिए किसी भी अदर स्टेट का कैंडिडेट भी अप्लाई कर सकता है, सिर्फ एक स्टेट का नहीं, अदर स्टेट का। बट जो रिजर्वेशन है वो स्टेट लाइक डोमिसाइल कैंडिडेट को ही मिलेगा। तो हम देखेंगे इसमें क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, कैसे आपको अप्लाई करना है, क्या एप्लीकेशन फ़ी है, ईच एंड एवरीथिंग हम इसमें कवर करेंगे फ्रेंड्स। उससे पहले मैं रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आप E education चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन बटन को प्रेस कर लें ताकि गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड अपडेट आपको मिलता रहे। So let's start the notification friends. So friends, आप देख सकते हैं बिहार लोक सेवा आयोग के द्वारा ये नोटिफिकेशन रिलीज किया गया है, जिसमें कि टाउन प्लानिंग जो है सुपरवाइजर की वैकेंसी है, 107 नंबर ऑफ वैकेंसी है। तो 107 नंबर ऑफ वैकेंसी अच्छी खासी वैकेंसी कहलाएगी, because इस सब प्रोफाइल के लिए बहुत लिमिटेड वैकेंसी निकलती है। तो यहाँ पे देखिए जो है ब्रेकअप दिया गया है नंबर ऑफ वैकेंसी का, 107 वैकेंसी का यहाँ पे ब्रेकअप दिया गया है, जिसमें जनरल के लिए 43 है, ओबीसी के लिए आपका यहाँ पे 19 है, ऑलराइट, उसके बाद 17 है, अनुसूचित जनजाति के लिए 1 है, अत्यंत पिछड़ा वर्ग के लिए 19 है, पिछड़ा वर्ग के लिए 13 है और पिछड़े वर्गों की महिलाओं के लिए 3 है एंड इकोनॉमिक सेक्शन के लिए 11। टोटल जो है वैकेंसी 107 है, राइट। और महिलाओं को ओवरऑल 35 सीट दिया गया है इसमें। अब यहाँ पे देखेंगे फ्रेंड्स, सैलरी पैकेज जो है सेवन सी पी सी आपका जो है सैलरी पैकेज इसमें रखा गया है, तो अच्छी खासी आपको सैलरी मिलेगी। Forty three, forty two three hundred के अलावा भी बहुत सारे अलाउंसेस आपको इसमें मिलेंगे। तो इसमें क्या है, पहला जो है बेसिक जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, अगर आपने बैचलर डिग्री प्लानिंग से किया है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपने पोस्ट ग्रेजुएट डिप्लोमा आपने अर्बन एंड रीजनल स्टडीज़ में किया है या जी जी I S में किया है, स्पेशलाइजेशन इन अर्बन एंड जो है रीजनल स्टडीज़ में किया है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपने मास्टर डिग्री प्लानिंग से किया है या मास्टर इन टाउन प्लानिंग में किया है, रीजनल प्लानिंग में किया है, अर्बन प्लानिंग में किया है, city planning, right, country planning, इन सब में से किसी एक में अगर आपका मास्टर डिग्री है या बैचलर डिग्री तो आप अप्लाई कर सकते हैं, राइट फ्रेंड्स। अब अगर एग्जामिनेशन पैटर्न की बात करें तो पहले सामान्य अध्ययन पूछा जाएगा, करंट अफेयर्स पूछा जाएगा, 2 घंटे का पेपर होगा, 125 क्वेश्चंस होंगे और 100 नंबर का होगा। तो फ्रेंड्स इसमें जो है करंट अफेयर्स की बात करें तो पिछले 6 महीने का करंट अफेयर्स आप पढ़ के जाइएगा। जो करंट अफेयर्स मैं करवाता हूँ पीडीएफ हिंदी और इंग्लिश दोनों में होता है। आप पीडीएफ जो है Telegram से डाउनलोड कर सकते हैं, वहाँ पे दिया गया है। आप यूट्यूब पे जाएंगे तो पिछले 2-3 महीना का वीडियो भी पड़ा हुआ है, तो आप वो देख सकते हैं। तो पीडीएफ के लिए आप Telegram पे ज्वाइन कीजिए, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है।
राइट। वहाँ से आप पीडीएफ डाउनलोड कर लीजिए फ्री ऑफ कॉस्ट और आप उसको पढ़ के जाइए तो आप कर पाएंगे, राइट। एक महीने का 500 से 600 क्वेश्चंस मैं बनाता हूँ। ये देखिए आप दूसरा जो है इसका एग्जामिनेशन पैटर्न की अगर बात करें तो यहाँ पे प्लानिंग से रिलेटेड जो है आपका 2 घंटे का पेपर होगा, 125 क्वेश्चन होगा, 100 मार्क्स का, राइट। अगर आपने प्लानिंग से किया है तो प्लानिंग से, या फिर रिमोट सेंसिंग से अगर आपने एंड जीआईएस से किया है तो 2 घंटे का उसका पेपर होगा, 125 नंबर का। तो मतलब टेक्निकल जो है 100 नंबर का क्वेश्चन होगा और नॉन टेक्निकल जो जीआईएस जो कि करंट अफेयर्स है उसका 100 नंबर का, तो 200 नंबर का आपका क्वेश्चन होगा, राइट। और इसमें जो है आपको, अ, एमसीक्यूज टाइप क्वेश्चन होंगे, राइट फ्रेंड्स। सो आप इसमें अप्लाई कीजिए। उसके बाद यहाँ पे देखिए लास्ट डेट जो है आपका अप्लाई करने का, राइट, तो वो मैं डिस्कस कर, पहले एप्लीकेशन फ़ी जो है सेवन हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ है। S C S T candidate और जो डिसेबल कैंडिडेट हैं और जो फीमेल हैं उनके लिए दो सौ रुपये एप्लीकेशन फ़ी है। बाकी सभी के लिए जो है एप्लीकेशन फ़ी जो है रखा गया है सेवन हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़। तो ये है एप्लीकेशन फ़ी। एंड then फिर अगर आप बात करें इसमें एज की तो मैक्सिमम एज थर्टी सेवन रखा गया है। S C S T and, uh, candidate को फाइव ईयर एज रिलैक्सेशन मिलेगा एंड ओ बी सी को थ्री ईयर एज रिलैक्सेशन मिलेगा, राइट। तो इक्कीस से सैंतीस एज रखा गया है इसमें। उसके बाद फ्रेंड्स इसमें चयन प्रक्रिया, इसमें साक्षात्कार मतलब इंटरव्यू नहीं है, सिर्फ रिटन एग्जामिनेशन ही होगा, जिसका मैं एग्जामिनेशन पैटर्न आपको मेंशन कर दिया हूँ, राइट फ्रेंड्स। सो आप अप्लाई कीजिए। लास्ट डेट जो है आपका छः अप्रैल है, राइट, छः अप्रैल लास्ट डेट है अप्लाई करने का, राइट। इसमें देखिए और पंद्रह मार्च से ये फॉर्म फिलिंग स्टार्ट हो चुका है। अगर आपको इसमें जो है फॉर्म फिलिंग करने के बाद आपको कुरियर करना है, जहाँ पे देखिए हाई जो है आप सभी प्रमाण पत्र होने के अंतिम तिथि, मतलब यहाँ पे देखिए आपका जो है चौबीस अप्रैल के बीस अप्रैल आयोग कार्यालय में स्पीड पोस्ट या निबंधित डाक से आवेदन की हाई स्पीड जो आपका एक्नॉलेजमेंट निकलेगा एप्लीकेशन का, उसका जो है रिलेटेड ऑल डॉक्यूमेंट लगा के आप फोटो जो है इसमें फोटो कॉपी करके सेल्फ अटेस्ट करके बीस अप्रैल तक आप ये जो है वहाँ पे पहुँचा दीजिए, राइट। सो आप अप्लाई कीजिए, आपके पास सफिशिएंट टाइम है, ऑनलाइन अप्लाई करके आप जो है पेमेंट कर दीजिएगा छः अप्रैल तक। सो गुड लक। अगर कुछ भी डाउट होता है किसी भी तरह का और एक स्टडीज़ रिलेटेड या किसी और चीज़ से रिलेटेड तो आप मुझे कमेंट कीजिए। Telegram, Instagram, Facebook, Twitter, आप कहीं भी आप मुझे ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक्डइन के पे भी ज्वाइन कर सकते हैं जिसका लिंक दिया गया है। So good luck, thanks for watching this video friend, thank you.